Hello students, welcome to upciss। तो आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं O level M3 R5 की सीरीज जो कि बेस्ड है python programming language पर। तो आज हम इस वीडियो में O level M3 R5 का जो सिलेबस है उसको यहाँ पर हम डिटेल में देखेंगे कि कौन-कौन सी चीज़ें उसमें हमें पढ़नी है, क्योंकि सिलेबस काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपको कोई भी एग्जाम देना है तो सबसे पहले आपको सिलेबस के बारे में डिटेल में पता होना चाहिए कि एग्जैक्टली हमें कौन-कौन सी चीज़ें पढ़नी है, ठीक है। और यहाँ पर साथ ही साथ ये भी हम बात करेंगे कि जो python में जो नोट्स हम यूज़ करने वाले हैं, यानी कि O level M3 R5 की इस सीरीज़ में जो भी नोट्स स्टडी मटेरियल यूज़ करेंगे वो आपको कहाँ से मिलेगा, कैसे डाउनलोड करना है, तो ये सारी चीज़ें हम पहले देख लेते हैं। फिर उसके बाद हम डिटेल में सिलेबस को कवर करेंगे, फिर उसके बाद आपको चैप्टर वाइज वीडियो मिलते रहेंगे। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर हम सिलेबस और जो नोट्स हैं वो डाउनलोड करते हैं और कैसे डाउनलोड करना है आपको भी यहाँ पर बताते हैं। वैसे तो आपको पहले से पता होगा क्योंकि यहाँ पर एम वन आर फाइव और एम टू आर फाइव की जो वीडियो और जो नोट्स हैं वो ऑलरेडी हम यहाँ पर प्रोवाइड कर चुके हैं। जो वीडियो है वो आपको यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे और जो नोट्स हैं वो आपको यहीं पर मिल जाएंगे, ठीक है। U P C S S YouTube dot com इसी वेबसाइट पर आपको पहले से पता होगा। तो यहाँ पर U P C S S YouTube dot com इस वेबसाइट में जाने के बाद यहाँ पर आपको नोट्स में जाना है। नोट्स में जाने के बाद यहाँ पर आप नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर आपको ओपन करना है O level स्टडी मटेरियल और यहाँ पर आपको I T tools and network basics जो O level M one R five का यहाँ पर सेक्शन हमने बना दिया है, जिसमें O level M one R five से रिलेटेड सारे नोट्स आपको मिलेंगे। और जो भी नोट्स हैं वो हमने अपडेट भी कर दिए हैं। यहाँ पर एम वन आर फाइव के नोट्स मैंने अपडेट कर दिए, आप इसको चेक करें जो एम वन आर फाइव के स्टूडेंट हैं। और बाकी यहाँ पर इसी के नीचे आप स्क्रॉल करेंगे तो एम टू आर फाइव का सेक्शन है और लास्ट में यहाँ पर आप देखेंगे तो एम थ्री आर फाइव का यहाँ पर सेक्शन है और इन फ्यूचर यहाँ पर एम फोर आर फाइव का भी आपको इसी पेज में मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम जो है सिलेबस को डाउनलोड कर लेते हैं, सिंगल क्लिक में आपका डाउनलोड हो जाएगा। और यहाँ पर ये आपके नोट्स हैं, यहाँ पर इसको भी मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। तो ये डाउनलोड हो रहे हैं, यहाँ पर साइज वगैरह आप देख सकते हैं, ये डाउनलोड हो चुके हैं। तो यहाँ पर नोट्स कैसे डाउनलोड करना है आपको अच्छे से पता चल चुका होगा। यहाँ पर वेबसाइट कौन सी है, U P C S S YouTube dot com, इसका जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। और फिर उसके बाद यहाँ पर नोट्स में आने के बाद आपको O level study material open करना है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर नोट्स डाउनलोड कर लिए हमने, ओपन करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको नोट्स का एक इंटरफेस दिखा देते हैं। जो नोट्स हैं वो यहाँ पर हमने इंग्लिश लैंग्वेज में रखे हैं, ठीक है। तो वैसे तो यहाँ पर, अ, काफ़ी स्टूडेंट ऐसे हैं जो हिंदी के हैं, लेकिन यहाँ पर आपकी एक चीज़ क्लियर कर देते हैं कि जो हमारा python है ये एक लैंग्वेज है, ठीक है। तो यहाँ पर लैंग्वेज में हिंदी और इंग्लिश मायने नहीं रखती क्योंकि सारी चीज़ें प्रैक्टिकल बेस्ड होती है। तो जो सारी चीज़ें प्रैक्टिकल बेस्ड है तो यहाँ पर हिंदी या इंग्लिश का कोई खास मतलब नहीं बनता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो वीडियो लैंग्वेज रहेगी वो हिंदी रहेगी, आपको पता है, और बाकी जो नोट्स हैं वो इंग्लिश में है, ठीक है। तो इसमें कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। और बाकी इसके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर होंगे जो एग्जाम से पहले हम करवाएंगे वो आपके जो आंसर होंगे वो हिंदी और इंग्लिश मिक्स होंगे, ठीक है। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप हिंदी के स्टूडेंट हैं तब भी ज्वाइन कर सकते हैं और इंग्लिश के हैं तब भी ज्वाइन कर सकते हैं और एक ही नोट्स आपके यूज़ में आ जाएंगे, ठीक है। तो ये नोट्स हैं और बाकी ये नोट्स हम स्टार्टिंग करेंगे। फिलहाल अभी यहाँ पर हम सिलेबस के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। तो यहाँ पर ये आपका सिलेबस है O level M three R five.
जो कि बेस्ड है programming and problem solving through Python language. M three R five ये इसका कोड है, आपको पता है। एम थ्री यानी कि मॉड्यूल थ्री, आर फाइव यानी रिवीजन फाइव, ठीक है। और यहाँ पर मार्क डिस्ट्रीब्यूशन आप देख सकते हैं। Introduction to programming algorithm and flow chart से पूछा जाता है ट्वेंटी मार्क्स का, ठीक है। और बात करें introduction to Python operator expression and Python statement sequence data types, यहाँ से थर्टी मार्क्स का आता है। Function file processing and module से फोर्टी मार्क्स का, नम पाई से आता है आपका टेन मार्क्स का, ठीक है। और यहाँ पर बात करें सिलेबस की, तो सबसे पहले यहाँ पर आपके जो दो चैप्टर हैं, introduction to programming and algorithm and flow chart to solve problems, ठीक है। ये दो चैप्टर आपके लगभग जो है ये थ्योरी बेस्ड है, ठीक है। लगभग क्या ये थ्योरी ही है। और उसके बाद यहाँ से आपका स्टार्ट होता है introduction to python, ये आपका पूरा प्रैक्टिकल स्टार्ट होता है, जो कि सारी चीज़ें इसमें प्रैक्टिकल बेस्ड है, लास्ट तक पूरा नमपाई बेसिक्स तक, ठीक है। टोटल इसमें नौ चैप्टर हैं और नौ चैप्टर में सात चैप्टर जो आपके हैं, सेवन चैप्टर ये आपके जो है प्रैक्टिकल बेस्ड है और इनका पूरा प्रैक्टिकल सारे प्रोग्राम सारी चीज़ें आपको जो है इसी सीरीज में कंप्लीट मिलेंगी, कुछ भी जो है नहीं छोड़ने वाले यहाँ पर, क्योंकि सारी प्लानिंग कंप्लीट हो चुकी है। और यहाँ पर अगर हम बात करें पहले चैप्टर की, जो कि introduction to programming, जिसमें the basic model of computation इसको हम समझेंगे, एल्गोरिथम एंड फ्लो चार्ट के बारे में देखेंगे, प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस python के अलावा और कौन कौन सी हैं इसके बारे में समझेंगे, कंपाइलेशन क्या होती है, testing and debugging and documentation. तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये आपका पहला चैप्टर है जो कि बिल्कुल बेसिक है और ये एक वीडियो में आपका जो है ये खत्म हो जाएगा, ठीक है, एक ही वीडियो में कंप्लीट हो जाएगा। फिर बात करें एल्गोरिथम एंड फ्लो चार्ट की, तो यहाँ पर एल्गोरिथम एंड फ्लो चार्ट इसमें लगभग दो वीडियो बन जाएंगे, दो वीडियो में आपका एल्गोरिथम एंड फ्लो चार्ट ये आपका चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ पर आपका प्रैक्टिकल स्टार्ट होगा introduction to python से, ठीक है। तो सारे Video Lecture सारी चीज़ें आपको स्टेप बाय स्टेप इसी प्लेलिस्ट में इसी सीरीज में मिलती रहेंगी। तो फिलहाल यहाँ पर इस वीडियो को बनाने का मेन मकसद यही था कि यहाँ पर जो है हम python स्टार्ट कर रहे हैं और आपको नोट्स वगैरह कहाँ से मिलेंगे, सिलेबस क्या है, ये सारी चीज़ें आप देख लें। बाकी यहाँ पर ज़रूरत पड़ने पर समय समय पर हम सिलेबस जो है वो देखते रहेंगे कि कौन कौन सी चीज़ें अभी तक हम पढ़ चुके हैं और आगे हमें क्या क्या चीज़ें पढ़नी है, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.